दोस्तों, क्या आप कनाडा जाना चाहते हो और ऐसा कोई तरीका चाहते हो जिसमें आपकी जेब से कुछ भी खर्चा ना लगे? मैं आपको आज एक ऐसे ही प्रोग्राम के बारे में बताने वाला हूँ जिसमें आपको कंपनी पूरा स्पॉन्सर करती है और कैनेडियन सरकार की तरफ से आपको सेटलमेंट सपोर्ट भी मिलता है। इसका मतलब ये कि आपकी जेब से कुछ भी खर्चा नहीं लगता है और आप कनाडा में जाके काम करना चालू कर सकते हो। तो दोस्तों जी हाँ, आपने सही सुना, कनाडा में अभी दो लाख तीस हजार से भी ज्यादा जॉब वैकेंसीज अवेलेबल है और ये जो मैं आपको प्रोग्राम बता रहा हूँ इसमें आपको जॉब मिलने के साथ पीआर भी मिल जाती है। अगर आपको कनाडा की पीआर मिल जाती है तो आपको बहुत ज्यादा बेनिफिट हो जाता है, क्योंकि आपको फ्री हेल्थ केयर सिस्टम का लुत्फ उठाने को मिलता है। आप अगर होम लोन लेना चाहते हो तो सिर्फ फाइव परसेंट डाउन पेमेंट पे और फाइव परसेंट मॉर्गेज पे ही आपको होम लोन भी मिल जाता है। आजकल कनाडा में कुछ ऐसे भी बैंक्स हैं जो आपसे कुछ भी डाउन पेमेंट नहीं मांग रहे और आपको लोन भी दे रहे हैं। तो दोस्तों ये जो प्रोग्राम है ये नया प्रोग्राम है। इस प्रोग्राम का नाम है New Brunswick critical worker pilot programme और ये जो प्रोग्राम निकाला गया है ये प्रोग्राम कनाडा की इमीडिएट जॉब रिक्वायरमेंट्स को फुलफिल करने के लिए है। तो अगर आपकी education fifth pass and above है तो आप इसके लिए ट्राई कर सकते हो। फ्रेशर्स आर ऑलवेज welcome. अगर आपके पास कोई वर्क एक्सपीरियंस नहीं है फिर भी आपके चांसेस है। मैक्सिमम एज लिमिट 55 इयर्स है। और सबसे बढ़िया बात यह है कि अगर आप इस प्रोग्राम से जाते हो तो विद इन 10 बिजनेस डेज आपका वीजा लग जाता है। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना, सिर्फ 10 दिन में आप कनाडा में जाके काम करना चालू कर सकते हो और कनाडा में आपकी कमाई बहुत अच्छी होती है। You can even earn up to fifteen thousand Canadian dollar per month. तो दोस्तों जनरली आपकी कनाडा में जो आवरली वेजेस रहती है वो 18 से 100 डॉलर पर आवर होती है। और कनाडा में ऐसे भी बहुत सारे लोग हैं जिनको बहुत ज़्यादा अनुभव हो चुका रहता है या जो बेटर एजुकेशन पहले ही ले चुके हैं, उनको वन करोड़ तक का भी पैकेज लगा है। इतनी सारी आपको अपॉर्चुनिटी मिलती है। ये जो मैंने आपको प्रोग्राम बताया इसमें आपको फ्री फूड, फ्लाइट और अकोमोडेशन कंपनी की तरफ से मिलता है। और आप जब कनाडा में पहुंच जाते हो तो कैनेडियन सेटलमेंट प्लान से आपको एक्स्ट्रा सपोर्ट भी मिलता है। इस प्रोग्राम में आपको जॉब के साथ पीआर भी मिलती है। अगर मान लीजिए आपका New Brunswick critical worker pilot programme से नहीं होता है, so there is another program which is called international mobility program. आप आईएमपी प्रोग्राम से भी जा सकते हो। और सबसे बढ़िया बात यह है कि आप फैमिली के साथ मूव कर सकते हो और आपको कोई एजेंट की रिक्वायरमेंट नहीं है। तो दोस्तों इस प्रोग्राम की फुल जानकारी के लिए इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिए, क्योंकि आपको अच्छी इन्फॉर्मेशन मिलेगी और ये इन्फॉर्मेशन से आपको कनाडा में जॉब भी लग सकता है और पीआर भी लग सकती है। तो दोस्तों ये जो प्रोग्राम है ये स्किल्स स्केर्सिटी जॉब्स के लिए है। स्किल्स स्केर्सिटी जॉब्स में जनरली सारे अनस्किल्ड और semi skilled category of jobs आते हैं। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा भी कि कौन से कौन से ऐसे जॉब्स है, कौन सी ऐसी डेजिग्नेशन है जिनमें अगर आप ट्राई करते हो तो आपके चांसेस बढ़ जाते हैं। और इस प्रोग्राम के बारे में भी मैं आपको फुल जानकारी दूंगा। तो दोस्तों न्यू ब्रंसविक प्रोग्राम में अगर मान लीजिए आपको जॉब मिल जाता है तो विद इन सिक्स मंथ्स आपको पीआर भी मिल जाती है। दोस्तों, जब भी आप कनाडा में पीआर के लिए अप्लाई करते हो तो उसका जनरल टाइम ड्यूरेशन रहता है फोर से टेन मंथ्स के बीच में। तो दोस्तों, ये जो New Brunswick critical worker pilot program है, एज द नेम सजेस्ट, ये एक पायलट प्रोग्राम है और ये फाइव इयर्स के लिए है अभी करेंटली। तो दोस्तों, कनाडा में एक और बेनिफिट रहता है कि अगर आप ओवर टाइम करते हो तो आपको फिफ्टी परसेंट एक्स्ट्रा भी मिलता है। इसको मैं आपको एग्जाम्पल से समझाता हूँ। अगर आपकी आवरली वेजेस ट्वेंटी डॉलर्स है और अगर आपको आपकी कंपनी ओवर टाइम करने को कहती है, मान लीजिए आपने दो घंटे ओवर टाइम किया, तो आप उस दो घंटे में सिक्सटी डॉलर्स कमा लोगे, मतलब थर्टी डॉलर पर आवर के हिसाब से आपको ओवर टाइम मिल रहा है। और ज़्यादातर कंपनीज में आपको 25 पेड लीव्स हर साल की मिलती है। इतनी पेड लीव्स में आप एक से डेढ़ महीने आराम से अपने घर जा सकते हो छुट्टी पर। तो कनाडा में ज़्यादातर लोग यही करते हैं कि अपनी सारी पेड लीव्स अक्रू कर लेते हैं और एक लंबी छुट्टी ले लेते हैं और अपनी कंट्री घूम फिर के आ जाते हैं, अपने पेरेंट्स से मिल के आ जाते हैं। यहाँ पे आपको और भी बेनिफिट्स रहते हैं, जैसे 40 आवर्स पर वीक का वर्क कल्चर है, मतलब आपको हर रोज सिर्फ आठ घंटे काम करना है ऐसे फुल टाइम वर्क। इसके बाद आप चाहो तो पार्ट टाइम वर्क भी कर सकते हो जो कि 20 आवर्स तक कर सकते हो पर वीक, मतलब आप टोटल 60 आवर्स पर वीक कर सकते हो मैक्सिमम। यहाँ पे आपको सोशल सिक्योरिटी बेनिफिट्स भी मिलता है और यहाँ पे एवरेज सैलरी भी बहुत हाई है, एटीन डॉलर से आपको हंड्रेड डॉलर पर आवर मिल सकता है। कुछ हाई इनकम जॉब्स रहते हैं जैसे lawyers, surgeons, doctors, experience financial advisors, ये सब लोग आपको हंड्रेड डॉलर पर आवर या उससे ज़्यादा भी चार्ज करते हैं। तो आप सोच सकते हो कि आपकी मैक्सिमम इनकम कितनी हो सकती है। ऐसे बहुत सारे लोग रहते हैं जो कनाडा में काम करना चालू करते हैं, जब उनको पाँच दस साल का अनुभव हो जाता है तो उनका वन करोड़ से भी ज़्यादा का पैकेज हो जाता है। अगर आप काम अच्छा कर रहे हो, आप अपने आप को प्रूफ करते जा रहे हो, आपके टाइमली प्रमोशंस हो रहे हैं, तो आपका पैकेज बहुत ही अच्छा हो जाता है within no time. By the way, अगर आप इस चैनल में नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिलेगा जब भी मेरा कोई वीडियो अपलोड होता है। मैं work visa, study visa and overseas job opportunities के ऊपर वीडियोस बनाते रहता हूँ। और अगर आपको कोई भी पेड सर्विसेज चाहिए तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी अप्रोच कर सकते हो। मेरी इंस्टाग्राम आईडी है limitless Mayank zero वन। अब दोस्तों, सबसे पहले हम ये समझ लेते हैं कि आपको कनाडा में ही क्यों मूव होना चाहिए, क्या क्या आपको बेनिफिट्स मिल सकते हैं कनाडा में मूव होने के। तो दोस्तों, सबसे पहला बेनिफिट कि कनाडा का पासपोर्ट बहुत स्ट्रांग है। तो अगर आपको कनाडा का सिटीजनशिप मिल जाता है तो आप 185 कंट्रीज में वीजा फ्री ट्रैवल कर सकते हो। कनाडा में नोटिस पीरियड भी बहुत ही शॉर्ट रहता है। आपका नोटिस पीरियड जिस भी का आप कंपनी में काम कर रहे हो, वन वीक से वन मंथ तक का हो सकता है। आपके बच्चों की फ्री एजुकेशन हो जाती है अगर आपको कनाडा की पीआर भी मिल जाती है तो। और कनाडा में आपको कंपैशनेट केयर बेनिफिट भी मिलता है। मान लीजिए अगर आपके परिवार में किसी की भी ज़्यादा इलनेस हो जाती है तो वो उसका भी कवरेज आपको कैनेडियन सरकार की तरफ से मिलता है। फिर रिटायरमेंट के लिए सीपीपी है, मतलब Canadian pension plan. Canadian pension plan से आप मैक्सिमम 1250 डॉलर पर मंथ ऐसे पेंशन ले सकते हो। फिर यहाँ पे पेड लीव्स भी बहुत अच्छी है, आपको 25 पेड लीव्स एनुअली मिलती है। यहाँ पे आपको एनवायरनमेंट भी अच्छा मिलेगा, पॉल्यूशन कम है, आप फैमिली के साथ भी मूव कर सकते हो, लोगों का फ्रेंडली नेचर है। कनाडा में आपको और भी बेनिफिट्स रहते हैं, जैसे आपको लोन बहुत जल्दी मिल सकता है, पीआर भी जल्दी मिल सकती है, आपके लिए फ्री हेल्थ केयर रहता है, 40 आवर्स पर वीक का वर्क कल्चर है और हाई एवरेज सैलरी है। इसके अलावा यहाँ पे क्राइम रेट भी बहुत कम है और आपको चीप हाउसिंग मिल सकती है और कैनेडियन गवर्नमेंट की तरफ से आपको सेटलमेंट प्लान भी मिलता है। अब दोस्तों हम New Brunswick critical worker pilot program के बारे में और भी बातें कर लेते हैं। करेंटली इस प्रोग्राम के लिए सिक्स कंपनीज एलिजिबल है। वो छह कंपनीज का नाम आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा, मैं आपको रीआइटरेट भी कर देता हूँ। Cooke Aquaculture, JD Irwin Limited, McCain, Groupe Savoie, Groupe Wesco and Imperial Manufacturing Group. तो दोस्तों ये जो मैंने आपको सिक्स कंपनीज बताई, इन सिक्स कंपनीज में अगर आपको जॉब मिल जाता है तो आपको जॉब के साथ पीआर भी मिल जाती है New Brunswick critical worker pilot program के तहत। अब गाइस एक और आपको बेनिफिट मिलता है जब आप न्यू ब्रंसविक के लिए ट्राई कर रहे हो कि एटलांटिक इमिग्रेशन प्रोग्राम का भी आपको बेनिफिट मिलता है। तो इसका मतलब ये है आपको पीआर सिर्फ इस प्रोग्राम से ही नहीं, आपको एटलांटिक इमिग्रेशन प्रोग्राम से भी पीआर मिल सकती है। अब दोस्तों हम लीमिया प्रोसेस के बारे में भी समझ लेते हैं, क्योंकि ज्यादातर लोगों को नहीं पता रहता है कि लीमिया प्रोसेस होती क्या है। लीमिया मीन्स एलएमआईए, मतलब लेबर मार्केट इम्पैक्ट असेसमेंट। तो बेसिकली कोई भी कैनेडियन एम्प्लॉयर है उसको अगर किसी को हायर करना है तो वो सबसे पहले अपनी कंट्री में ही देख सकता है, मतलब परमानेंट रेसिडेंट्स एंड सिटीजन्स में से। अब मान लीजिए दो तीन चार महीने हो जाते हैं और एम्प्लॉयर को राइट कैंडिडेट नहीं मिलता है, तभी वो एलिजिबल रहता है दूसरी कंट्रीज से फॉरेन कैंडिडेट्स को हायर करने के लिए, और इसी प्रोसेस को लीमिया प्रोसेस बोलते हैं। सो करेंटली लीमिया से अगर आपको वर्क परमिट मिलता है तो इसका प्रोसेसिंग टाइम दो से चार महीने रहता है। और इसके अलावा फास्ट ट्रैक प्रोसेसेस भी है, जैसे international mobility program, global talent scheme, international experience Canada. ये तीनों प्रोग्राम से आपकी फास्ट ट्रैक प्रोसेस हो जाती है और आप विद इन टेन बिजनेस डेज भी कनाडा में जाके काम कर सकते हो। बट गाइस एक बात आपको ध्यान में रखने की जरूरत है, मैं आपको जो भी प्रोग्राम्स बता रहा हूँ, भले ही वो New Brunswick critical worker pilot program हो, भले ही वो लीमिया प्रोसेस हो, भले ही वो इंटरनेशनल मोबिलिटी प्रोग्राम हो, आपको सबसे पहले एम्प्लॉयर की तरफ से जॉब ऑफर लेटर लेना जरूरी है। जब आपको एम्प्लॉयर जॉब देता है उसके बाद ही आप एलिजिबल रहते हो वर्क परमिट के लिए, काम करने के लिए। और जॉब लेने के लिए आपके पास सबसे पहले एक इंटरनेशनल स्टैंडर्ड का सीवी एंड कवर लेटर होना चाहिए जो कि कीवर्ड फ्रेंडली हो और अच्छी क्वालिटी का बना हो। दोस्तों आजकल एचआरएस के पास ज्यादा टाइम नहीं रहता, तो एचआरएस क्या करते हैं कि वो आपके सीवीज को, जितने भी उनके पास सीवी आते हैं उनको पीएमएस के थ्रू फिल्टर कर लेते हैं कीवर्ड के बेसिस पे। तो इसका मतलब ये कि अगर आपके सीवी में वो पर्टिकुलर कीवर्ड्स नहीं है या उनके सिमिलर कीवर्ड्स नहीं है तो आपका सीवी एचआर की नज़र तक आता ही नहीं है और पहले ही रिजेक्ट हो जाता है। तो आप जो भी सीवी बना रहे हो उसको कीवर्ड फ्रेंडली होना बहुत ही जरूरी है और अच्छी क्वालिटी का भी होना चाहिए, क्योंकि कंपटीशन बहुत है। आप कहीं पर भी अप्लाई कर रहे हो वहां पे आपसे पहले 500 से 1000 लोग पहले ही अप्लाई कर चुके होंगे। तो अगर आपका सीवी स्टैंड आउट नहीं होता है तो आप सेलेक्ट हो ही नहीं पाते हो। तो इसलिए आपको एक अच्छी क्वालिटी का सीवी बनाने की जरूरत है। अगर आप मुझसे एक प्रोफेशनल सीवी बनवाना चाहते हो तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे अप्रोच कर सकते हो। ये एक पेड सर्विस है, मीन्स इसका कुछ एक नॉमिनल चार्ज रहेगा। अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पे अप्रोच करना चाहते हो तो मेरी आईडी है limitless Mayank जीरो वन। मैं सिर्फ एक ही आईडी में अवेलेबल हूँ। अब दोस्तों हम एलिजिबिलिटी एंड रिक्वायरमेंट्स के बारे में बात कर लेते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपके पास एक पासपोर्ट होना चाहिए जिसमें सिक्स मंथ एंड अबाव की वैलिडिटी बची हो और आपका जो पासपोर्ट है उसमें मिनिमम दो ब्लैंक पेज होना चाहिए। फिर आपको अपने एम्प्लॉयर की तरफ से एक वैलिड वर्क कॉन्ट्रैक्ट की जरूरत है और आपको एक फॉर्म फिल करना पड़ता है। फिर आपको पीसीसी की जरूरत है जिसको हम बोलते हैं पुलिस क्लियरेंस सर्टिफिकेट, और आपका कोई भी ट्रैवल बैन नहीं होना चाहिए। आपको अपनी ट्रैवल आइटनरी भी बतानी पड़ती है, मतलब आप कहाँ पे रुकने वाले हो, कौन सी फ्लाइट से जा रहे हो, कौन सी कंपनी में काम कर रहे हो, एक ब्लैंक पेज में सब कुछ लिख के बताना पड़ता है विथ दी अटैचमेंट्स। मतलब आप जिस फ्लाइट से जा रहे हो उस फ्लाइट टिकट की अटैचमेंट बताते हो, जहाँ पे आपकी होटल की बुकिंग हुई है उसकी अटैचमेंट बताते हो। फिर आपको एक ट्रैवल इंश्योरेंस करवाना पड़ता है और आपको अपने बैंक अकाउंट में एक सफिशिएंट फंड बताने की भी जरूरत पड़ती है। ये फंड इसलिए बताना पड़ता है क्योंकि आपकी जब तक पहली कमाई नहीं आती है, फर्स्ट मंथ आप खुद को सपोर्ट कर पाओ, which is generally 2500 Canadian dollar और अबव। अब गाइस हम ये समझ लेते हैं कि कौन से कौन से ऐसे जॉब्स है जो ज्यादा डिमांड में है। सबसे पहले फार्म रिलेटेड जॉब्स और फ्रूट पिकर्स के जॉब, ये अभी बहुत ज्यादा डिमांड में है, काफी लोगों को इसमें जॉब मिल रहा है। तो फार्म में आप फार्म सुपरवाइजर बन सकते हो, आप फ्रूट पिकर बन सकते हो, आप ट्रैक्टर ऑपरेटर भी बन सकते हो। इसके अलावा अगर आपने एग्रीकल्चर फील्ड में कोई एजुकेशन की है तो उसका भी आपको बेनिफिट मिल सकता है। नेक्स्ट है सिक्योरिटी गार्ड्स। तो गाइस आपको security guard, body guards, valet, door supervisors and CCTV operators की हमेशा ही डिमांड रहती है। इसमें आपको वेजेस भी बहुत अच्छी मिलती है और वर्क आवर्स भी ज्यादा रहते हैं। मतलब ओवरऑल जो सिक्योरिटी गार्ड के रूप में काम करते हैं उनको ज्यादा कमाई होती है बाकी लोगों के मुकाबले। और आप जहां पर भी काम कर रहे हो वहीं पर आपको ओवर टाइम भी मिल जाता है, तो इसकी वजह से आपको कहीं और पार्ट टाइम काम करने की जरूरत ही नहीं पड़ती है। तो अगर आप कोई भी सिक्योरिटी रिलेटेड काम किए हो पहले तो आपके बहुत ही अच्छे चांसेस है। Third is primary school teachers and early childhood educators. तो अगर आप टीचर रह चुके हो तो टीचर्स की बहुत ज्यादा डिमांड रहती है। ऐसे फॉरेन कैंडिडेट्स आप किंडर गार्डन टीचर बन सकते हो या प्राइमरी स्कूल टीचर इजीली बन सकते हो। तो अगर आप टीचर के रूप में ट्राई कर रहे हो तो आप इन प्लेसेस में ट्राई करिए। Next is professional drivers and delivery boys. तो guys, truck drivers, professional drivers, delivery boys, bus drivers, cab drivers, इन सब की डिमांड है और ये ऐसे काम है जिसमें आपको अपनी टाइम फ्लेक्सिबिलिटी मिलती है। मतलब अगर आपको कैब ड्राइवर या डिलीवरी बॉय के रूप में काम मिलता है तो आप अपने हिसाब से टाइम सेट करते हो, अपने हिसाब से वर्क आवर्स सेट करते हो, आप जितना काम करते हो आपको उसके हिसाब से कमाई होती है। और सबसे बढ़िया बात यह है कि ऐसे कैब ड्राइवर या डिलीवरी बॉय आपको टिप्स भी बहुत अच्छी मिलती है। कनाडा में टिप देने का बहुत ही अच्छा कल्चर है, तो आपकी जितनी भी कमाई हो रही है उसका 20% एक्स्ट्रा आपको टिप के रूप में ही मिल जाता है। Next is nursing assistants and care givers. तो आपको हेल्थ केयर सेक्टर में बहुत ज्यादा डिमांड रहती है। आप नर्सिंग असिस्टेंट, केयर गिवर्स या फिर आप किसी भी प्रकार के डॉक्टर्स हो, जैसे general practitioner, physiotherapist, psychologist, surgeon, gynaecologist, हर प्रकार के डॉक्टर्स की जरूरत पड़ती है। तो जब भी आप डॉक्टर के रूप में काम देख रहे हो तो इनिशियली आपको ऐसे असिस्टेंट काम करना पड़ता है फॉर सेवरल मंथ्स, उसके बाद आप ऐसे लाइसेंस डॉक्टर काम कर सकते हो। तो अगर आप हेल्थ केयर सेक्टर में काम करने की सोच रहे हो तो आप ऐसे असिस्टेंट ट्राई करिए, उसमें आपको जल्दी जॉब मिल सकता है। Next is supermarket and warehouse jobs. तो आपको वेयर हाउसेस में warehouse supervisor, warehouse associate, packaging operator, picker and packer, logistic supervisor, इस टाइप के काम मिल सकते हैं। इनफैक्ट काफी सारे वेयर हाउसेस में मशीन्स की भी जरूरत पड़ती है, फैक्ट्रीज एंड वेयर हाउसेस में, तो आपको ऐसे मशीन ऑपरेटर भी काम मिल सकता है। फॉर्कलिफ्ट ऑपरेटर या CNC machine, lathe machine, EDM machine या मशीन लाइन ऑपरेटर, किसी भी प्रकार की आपको फैक्ट्री मशीन चलाते आती है तो आपके अच्छे चांसेस रहते हैं। सेम वे आप जो सुपरमार्केट्स में ट्राई करते हो तो सुपरमार्केट में आपको store supervisor, sales manager, cashier, sales representative, floor supervisor, housekeepers, door supervisor, CCTV operators, हर प्रकार के आपको काम मिलते हैं। इनफैक्ट यहाँ पे आपको एडमिन टीम का भी काम रहता है और लॉजिस्टिक रिलेटेड भी आपको काम मिलते हैं। Next is restaurants and hotel jobs. तो अगर आपको रेस्टोरेंट इंडस्ट्री या होटल इंडस्ट्री में कोई भी अनुभव है तो आपके बहुत ही अच्छे चांसेस है। इन जॉब्स में फॉरेन कैंडिडेट्स को बहुत ज्यादा लिया जाता है। सबसे ज्यादा डिमांड रहती है कुक्स की। इसके अलावा इवेंट मैनेजर्स की जरूरत पड़ती है, food and beverage attendant, night porters, receptionist जिसको हम फ्रंट ऑफिस सेल्स एजेंट भी बोलते हैं, कॉमी शेफ, एग्जीक्यूटिव शेफ, हर प्रकार के आपको काम मिलते हैं। Guys next is customer service representative. CSR मतलब आपको या तो कॉल सेंटर का काम रहता है जिसको हम फ्रंट एंड वर्क बोलते हैं, या आपका बैक एंड में इनबाउंड प्रोसेसिंग में काम रहता है। फ्रंट एंड में आपको कस्टमर से डायरेक्टली डील करना पड़ता है और बैक एंड में जो कस्टमर्स की क्वेरीज आती है ईमेल के थ्रू आपको उनको रेक्टिफाई करना पड़ता है। इस प्रकार के काम आपको मैक्सिमम कंपनीज में मिलेंगे और मैक्सिमम सुपरमार्केट्स में भी मिलेंगे। Next is housekeeping and maintenance works. तो दोस्तों हाउस कीपर्स की हमेशा ही ज़रूरत पड़ती है। आप किसी भी कंपनी में चले जाओ, किसी भी स्कूल, कॉलेज, सुपरमार्केट, हर जगह क्लीनर्स की ज़रूरत पड़ती है। तो क्लीनर्स की हमेशा ही डिमांड रहती है और ये ऐसा काम है जो जल्दी मिल जाता है लोगों को। इसके अलावा अगर आपने इलेक्ट्रीशियन के रूप में काम किए हो या लिफ्ट मेंटेनेंस के रूप में काम किए हो तो आपको मेंटेनेंस इलेक्ट्रीशियन या लिफ्ट मेंटेनेंस वाला भी काम आसानी से मिल सकता है। इसके अलावा आईटी प्रोफेशनल्स की भी जरूरत पड़ती है। तो अगर आप आईटी रिलेटेड कुछ काम कर चुके हो, जैसे सॉफ्टवेयर इंजीनियर, सॉफ्टवेयर डेवलपर, आप नेटवर्किंग में कुछ काम कर चुके हो, प्रोडक्शन सुपरवाइजर के रूप में, डेटाबेस मैनेजमेंट के रूप में, या साइबर सिक्योरिटी, गेम डेवलपमेंट, किसी भी प्रकार के काम कर चुके हो तो आपके बहुत ही अच्छे चांसेस है। इनफैक्ट बहुत सारे इंजीनियर्स की भी जरूरत पड़ती है, जैसे civil engineer, mechanical engineer, electrical engineer, electronics engineer, chemical engineer, सभी की जरूरत पड़ती है और इन कामों में वेजेस भी बहुत अच्छी मिलती है। तो दोस्तों अब हम ये समझ लेते हैं कि आपको कहाँ पे अप्लाई करना है और कैसे अप्लाई करना है। तो सबसे ज़्यादा आपको जो जॉब मिलते हैं वो जॉब बैंक कनाडा और N B jobs dot C A, ये दोनों वेबसाइट से मिलते हैं। इसके अलावा भी और भी वेबसाइट है जिनमें आप ट्राई कर सकते हो, वो आपको स्क्रीन पर फ्लैश होते हुए दिख रहे होंगे। कुछ वेबसाइट जैसे इंडीड, लिंक्डइन, ग्लासडोर्स, इनमें भी आप ट्राई कर सकते हो, इनमें भी आपको अच्छे चांसेस रहते हैं जॉब मिलने के। अब दोस्तों मैं आपको एक डेमो भी बता देता हूँ कि आप जॉब्स के लिए कैसे अप्लाई करोगे और कैसे फिल्टर करोगे। तो चलिए स्क्रीन पर मैं आपको दिखा देता हूँ कि कैसे आपको जॉब्स के लिए अप्लाई करना है। दोस्तों तो मैं आपको जॉब बैंक का एग्जाम्पल बता रहा हूँ। इसमें सबसे पहले मैं आपको कुक के जॉब का बता रहा हूँ कि आपको कुक के रूप में अगर जॉब के लिए सर्च करना है तो आप कैसे कर सकते हो। तो आप सिंपल देख सकते हो, मैंने लिखा हूँ कुक और यहाँ पे आपको कुक के बहुत सारे जॉब्स दिखा रहे हैं। ये सारे कनाडा के जॉब्स है और ये सारे लिमी अप्रूव्ड जॉब रहते हैं, ठीक है। तो आप ये जैसे देख सकते हो सडबरी का है, ये ओंटारियो का जॉब है, ये कुक के लिए है। सेम वे मिस्टर सुशी का भी काम है, ये एटीन डॉलर्स पर आवर आपको दे रहा है। ये नॉर्थ वैंकूवर में है, ब्रिटिश कोलंबिया में। इस टाइप से आप देख सकते हो कितने सारे आपको जॉब्स दिख रहे हैं। अब जब भी आप जॉब के लिए अप्लाई करते हो या सर्च करते हो तो आपको एडवांस में जाना जरूरी है। तो दोस्तों जब आप एडवांस में पहुंच जाते हो तो आपको स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे होगा कैनेडियंस एंड इंटरनेशनल कैंडिडेट्स, यहाँ पे आप क्लिक कर दीजिए। इसके अलावा आप और भी चीज़ों की फिल्टरिंग कर सकते हैं। मान लो अगर आपके पास एक्सपीरियंस नहीं है तो आप नो एक्सपीरियंस पे क्लिक कर सकते हो। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने कैनेडियंस एंड इंटरनेशनल कैंडिडेट्स पे क्लिक किया और यहाँ पे नो एक्सपीरियंस पे क्लिक किया। इसके अलावा भी आप सैलरी के हिसाब से भी फिल्टरिंग कर सकते हो। आ, आप चाहो तो सिर्फ परमानेंट जॉब के लिए देख सकते हो। सीजनल वर्क्स भी यहाँ पे मिलेंगे आपको, परमानेंट जॉब भी मिलेंगे। इसके अलावा आप अपने ये जो फिल्टरिंग है इसको प्रोविंसेस के रूप में भी कर सकते हो। आप कौन से प्रोविंस में जाना चाहते हो उसके हिसाब से आप जॉब्स देख सकते हो। जैसे आप देख सकते हो कि यहाँ पे आपको हर एक प्रोविंस के जॉब दिख रहे हैं, राइट। तो आपको जो भी प्रोविंस में जाना है, जैसे ओंटारियो, एल्बर्टा, सास्केचुआन, यूकॉन, कोई भी में जाना हो आप उसमें क्लिक कर सकते हो। तो उसके बाद आप व्यू पे क्लिक कर दो। आपने जैसे ही ये कर दिया फिर आपको सारे वैसे जॉब्स दिखा रहे हैं जो कि इंटरनेशनल कैंडिडेट्स के लिए, मतलब आप अपनी कंट्री से भी अप्लाई कर सकते हो। अब यहाँ पे आप देख सकते हो ट्रक ड्राइवर का जॉब है, लॉन्ग हॉल ट्रक ड्राइवर का। यहाँ भी ट्रक ड्राइवर्स की वेजेस बहुत अच्छी रहती है, 26.25 डॉलर्स पर आवर मिल रहा है। ये ओंटारियो का ही काम है। इसके अलावा हाउस कीपर का काम है, हाउस कीपर मतलब क्लीनर का काम। ये वैन-, वैंकूवर में है, ब्रिटिश कोलंबिया में। यहाँ पे आपको 17.75 डॉलर आवरली मिल रहा है। फिर फूड काउंटर अटेंडेंट का काम है, इसी टाइप से आप देख सकते हो। ऑफिस में एडमिन असिस्टेंट का काम है, आपको फूड एंड बेवरेज अटेंडेंट का काम मिल रहा है होटल में, Sun on the Beach Limited हो, एक होटल है यहाँ पे, ये अल्बर्टा रीजन में है। ऐसे ही आप देख सकते हो आपको हर जगह जॉब मिल रहे हैं। एक और आपको अल्बर्टा का काम दिख रहा है, एडमोंटन में है, ये कैशियर का काम है। अभी मैं आपको किचन हेल्पर का काम दिखा रहा हूँ। ये है आ, Maruti Truro N S I N C में। यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको 14.5 डॉलर्स आवरली मिलेगा। आपको वीक में 35 आवर्स का काम करना है। यहाँ पे दो वैकेंसीज है और ये आप देख सकते हो ये अर्जेंट रिक्वायरमेंट का काम है। यहाँ पे लिखा हुआ है start as soon as possible. ये देखिए जॉब बैंक की आईडी भी दी हुई है और ये वेरीफाइड जॉब है। ये फुल टाइम या परमानेंट एम्प्लॉयमेंट का जॉब है। यहाँ पे आप देख सकते हो बेसिक लैंग्वेज इंग्लिश आपको आनी चाहिए। आपको कोई एजुकेशन या डिग्री या सर्टिफिकेट डिप्लोमा की जरूरत नहीं पड़ेगी। एक्सपीरियंस की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। एक्सपीरियंस की आपको ट्रेनिंग दी जाएगी, मतलब आपके पहले हफ्ते ट्रेनिंग दी जाएगी। आप जब ट्रेनिंग कंप्लीट कर लेते हो फिर आपका काम चालू होता है। यहाँ पे आपको कौन सी इक्विपमेंट और मशीनरी चलानी है, डीप फ्रायर, ग्रिल चलाना है। इसके अलावा वेट आपको कितना हैंडल करना है, मैक्सिमम नाइन के जी का वेट हैंडल करना पड़ता है। यहाँ पे आप देख भी सकते हो ये जो एम्प्लॉयर है ये किन किन को एक्सेप्ट करता है। ये कैनेडियन सिटीजन्स और परमानेंट या टेम्पररी रेसिडेंट्स को भी करता है एक्सेप्ट, और अदर कैंडिडेट्स विथ और without a valid work permit, मतलब फॉरेन कैंडिडेट्स को भी एक्सेप्ट करता है, मतलब दूसरी कंट्रीज से आप अप्लाई कर सकते हो यहाँ पे। तो गाइस इसी तरीके से आप देख सकते हो अलग अलग काम रहता है। ये देखिए आपको अर्ली चाइल्डहुड एजुकेटर का भी काम मिलता है, जिसको किंडरगार्टन टीचर भी हम बोल सकते हैं। इसमें सैलरी भी आपको ठीक ठाक रहती है, 19.1 डॉलर से 21.67 डॉलर आवरली मिलता है। ऐसे ही आपको अलग अलग काम मिलते हैं। ये देखिए ट्रक्स डिस्पैचर का भी काम है, एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट का काम है, अकाउंटिंग बुक कीपर का काम है, मैकेनिक का भी काम है, मैकेनिक हेल्पर का, चाइल्ड केयर प्रोवाइडर का, मतलब जिसको केयर गिवर भी हम बोलते हैं, ये भी काम है। तो आप इसी तरीके से जगह जगह पे अप्लाई कर सकते हो। तो दोस्तों जैसे आपने देखा इस तरीके से आप जॉब्स के लिए अप्लाई कर सकते हो। जॉब्स के लिए अप्लाई करना आसान है, प्रोवाइडेड आप रेगुलरली अप्लाई कर रहे हो, रोज 15-20 जगह पे अप्लाई कर रहे हो, क्योंकि आपको अगर फॉरेन कंट्री में जॉब लेना है तो कंसिस्टेंसी इज द की, आपको रेगुलरली एफर्ट डालना पड़ेगा। और आप पहले ही मान के चलो कि आपको between two to five months तो लगेगा ही जॉब मिलने में। It's not a one day process, आपको थोड़ी मेहनत अपने साइड से करनी पड़ेगी। आपको बस राइट टूल्स की जरूरत है, that is international CV and cover letter. उसके बाद आपको राइट प्लेटफॉर्म्स में अप्लाई करना है। मैं आपको इस वीडियो में ऑलरेडी बता चुका हूँ कि किन प्लेटफॉर्म्स में आपको अप्लाई करना है और डेमो के साथ बता चुका हूँ कि आपको कैसे अप्लाई करना है। तो इस तरीके से आप जॉब्स के लिए अप्लाई करिए और आपको जल्दी रिजल्ट मिल जाएगा। और अगर आप इस चैनल में नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि मैं इस टाइप के और वीडियोस आपके लिए ला सकूं। मैं work visa, student visa and overseas job opportunities के ऊपर वीडियोस बनाते रहता हूँ। और अगर आपको कोई भी पेड सर्विसेज चाहिए तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी अप्रोच कर सकते हो। मेरी इंस्टाग्राम आईडी है limitless Mayank zero one. So I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। I wish you all the best and see you in the next video.